एक्सरसाइज 5.3 के 10th question से करते हैं। Show that A one A two up to A N form an A P where A N is defined as below. देखो ए वन की ए एन की वैल्यू हमें दे रखी है, हमें क्या करना है, शो करना है कि ये A.P बनाएगी और सम ऑफ फर्स्ट 15 टर्म्स भी हमें निकालना है। तो देखो कैसे करेंगे हम इस क्वेश्चन को। 10th जो क्वेश्चन है, 10th question का फर्स्ट पार्ट, हमें ए एन की वैल्यू दे रखी है, A N is equal to three plus four N. कैसे करेंगे, सबसे पहले हम ए वन निकालते हैं। ए वन का मतलब एन की जगह पे 1 रखेंगे तो थ्री प्लस फोर मल्टीप्लाई वन कितना आ जाएगा, ये थ्री प्लस फोर सेवन आ जाएगा। फिर ए टू निकालते हैं तो ए टू क्या करेंगे, एन की जगह पे 2 पुट कर देंगे तो three plus four multiply two, four to जा एट और थ्री कितना आ जाएगा इलेवन। फिर ए थ्री निकालेंगे ऐसे ही, ए थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री प्लस एन की जगह पे अब 3 पुट कर देंगे, four multiply three, four multiply three twelve plus three कितना आ जाएगा फिफ्टीन। तो देखो इस तरह से टर्म्स आ जाएंगे हमारी। अब अगर हम कॉमन डिफरेंस निकालें तो देखो डी की value second term A two minus A one करेंगे तो क्या आएगा इलेवन माइनस सेवन कितना आ जाएगा फोर। फिर से अगर कॉमन डिफरेंस निकालते हैं, अब की बार कैसे निकालते हैं, थर्ड टर्म में से सेकंड टर्म माइनस करेंगे, फिफ्टीन माइनस इलेवन कितना आ जाएगा फोर। कॉमन डिफरेंस सेम है तो क्या आ जाएगी, that implies given series form an A.P. जो गिवन सीरीज है वो क्या बना रही है, एक A.P बना रही है। अब हमें निकालना क्या है, sum of first 15 term, 15 terms का सम निकालना है तो एस फिफ्टीन की वैल्यू निकालते हैं। एस फिफ्टीन फॉर्मूला लगाएंगे, एन बाई टू, एन की वैल्यू कितनी है fifteen into two A, two multiply A की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू फर्स्ट टर्म कितनी है हमारी सेवन, ए की वैल्यू है seven plus N minus one, fifteen minus one into D, D की वैल्यू है फोर। अब इनको सोल्व कर देंगे, fifteen by two into two की सेवन से multiply fourteen plus fifteen minus one, fourteen multiply four, तो fifteen by two into fourteen plus fourteen की फोर से मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा ये फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में फोर्टीन ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा seventy, fifteen by two multiply seventy, two से डिवाइड कर देंगे थर्टी फाइव, फिफ्टीन की थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, फाइव सेवन कैरी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव और सेवन फिफ्टी टू, तो ये सम आ जाएगा इनका, 15 टर्म्स का सम कितना आ जाएगा 525। यही निकालना था हमें। अब देखो सेकंड पार्ट करते हैं, सेकंड पार्ट में ए एन की वैल्यू दे रखी है नाइन माइनस फाइव एन, तो सेकंड पार्ट करते हैं।
सेकंड पार्ट में ए एन की वैल्यू दे रखी है nine minus five n. A one निकाल लेंगे फर्स्ट टर्म, एन की जगह पे वन रखेंगे, nine minus five multiply one, तो नाइन माइनस फाइव कितना आ जाएगा यहाँ से फोर। अब ऐसे ही क्या करेंगे, ए टू निकाल लेंगे, एन की जगह पे टू पुट कर देंगे, तो ए टू निकालते हैं, ए टू की वैल्यू क्या आ जाएगी nine minus five multiply two, तो नाइन माइनस फाइव की टू से मल्टीप्लाई टेन कितना आ जाएगा ये माइनस वन। ऐसे ही हम ए थ्री निकाल लेंगे, nine minus five multiply three, अब एन की जगह पे क्या रख देंगे थ्री, तो अब ये आ जाएगा nine minus five multiply three fifteen, तो नाइन माइनस फिफ्टीन कितना आएगा माइनस सिक्स। अब कॉमन डिफरेंस निकाल देते हैं, डी कैसे निकालेंगे एक बार तो A two minus A one से, ए टू की वैल्यू है माइनस वन और ए वन की वैल्यू फोर है, सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस का फोर आ जाएगा, माइनस वन माइनस फोर कितना आएगा माइनस फाइव। अब फिर से कॉमन डिफरेंस निकाल देंगे, अब की बार A three minus A two, third term में से सेकंड टर्म माइनस करेंगे तो थर्ड टर्म है minus six minus second term क्या है हमारी माइनस वन, क्या आ जाएगा ये माइनस सिक्स प्लस वन कितनी आ जाएगी minus five. Common difference same है तो ये A.P बनेगी, क्या लिखेंगे given series form an A.P, जो गिवन सीरीज है वो क्या बना रही है A.P बना रही है। तो अब इसकी फिफ्टीन टर्म्स का सम निकालना है, तो एस एन का क्या फॉर्मूला होता है N by two into two A plus N minus one into D. तो एस फिफ्टीन क्या आ जाएगा यहाँ से fifteen by two into two multiply A की वैल्यू फर्स्ट टर्म क्या थी हमारी फोर, तो two multiply four plus N की वैल्यू है fifteen minus one into D की वैल्यू क्या है हमारे पास माइनस फाइव। इनको सोल्व करेंगे तो fifteen by two into two multiply four eight plus fifteen minus one कितना आ जाएगा फोर्टीन मल्टीप्लाई माइनस फाइव, तो ये वैल्यू आ जाएगी अब fifteen by two into eight, fourteen की माइनस फाइव से मल्टीप्लाई क्या आएगा माइनस सेवनटीन, तो fifteen by two multiply eight minus seventy कितना आएगा माइनस का सिक्सटी टू, टू से डिवाइड करेंगे थर्टी वन, तो फिफ्टीन की माइनस थर्टी वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का आएगा फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव और वन फोर्टी सिक्स, तो ये आंसर आ जाएगा। सम ऑफ फिफ्टीन टर्म्स क्या आ जाएगा minus four hundred sixty five. अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इलेवंथ क्वेश्चन क्या दे रखा है, if the sum of the first n terms of an A P is four n minus n square, what is the first term, what is the sum of the first two term, ये सारी चीजें हमें निकालनी है। तो देखो गिवन में क्या दे रखा है sum of the first n terms of A P, हमें एस एन की वैल्यू दे रखी है। इलेवंथ जो क्वेश्चन है उसमें हमें एस एन की वैल्यू दे रखी है, एस एन की वैल्यू कितनी दे रखी है हम, four n minus n square, ये एस एन की वैल्यू दे रखी है। सबसे पहले देखो हम क्या करेंगे, एस वन निकालते हैं। तो एस वन का मतलब क्या होता है हमारा, sum of one term. Sum of one term मतलब फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म में आ जाएगी ए वन की वैल्यू। क्या करेंगे अब देखो एस वन, एन की जगह पे वन रखेंगे, four multiply one minus one का स्क्वायर, तो फोर की वन से मल्टीप्लाई फोर माइनस वन का स्क्वायर वन कितना आ जाएगा ये थ्री। अब ऐसे ही देखो एस टू निकालेंगे, एस टू क्या होगा, sum of two term, sum of first two term, sum of first two term क्या होता है A one plus A two, first term plus second term. तो अब एन की जगह पे क्या रखेंगे टू, तो ये आ जाएगा four multiply two minus two का स्क्वायर, फोर टू जा एट माइनस फोर, एट माइनस फोर कितना आ जाएगा फोर। ये सम ऑफ टू टर्म्स आ जाएगा। ऐसे ही हम क्या निकाल देंगे S three, sum of three terms, A one plus A two plus A three क्या आ जाएगा देखो ए वन एन की जगह पे क्या रखेंगे यहाँ पे थ्री, तो फोर मल्टीप्लाई थ्री माइनस थ्री का स्क्वायर, फोर थ्री जा ट्वेल्व माइनस थ्री का स्क्वायर कितना आ जाएगा नाइन, तो ट्वेल्व माइनस नाइन कितनी वैल्यू आ जाएगी ये थ्री। अब हमें देखो निकालना क्या क्या है। सबसे पहले यहाँ से देखो ए वन की वैल्यू है हमारे पास three, A one plus A two की वैल्यू कितनी है फोर। तो क्या करेंगे हम देखो यहाँ से फर्स्ट टर्म तो आ गया हमारे पास थ्री, तो लिख देंगे फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म निकालनी थी वो आ गई थ्री। अब देखो क्या क्या निकालना, what is the first sum of the first two term, sum of the first two term कितना आ गया हमारे पास फोर, तो sum of first two term, sum of first two term कितना आया है फोर। और क्या क्या निकालना, what is the second term. अब सेकंड टर्म निकालेंगे, देखो हमें A one plus A two की वैल्यू कितनी है हमारे पास फोर, ए वन की वैल्यू पुट करेंगे, ए वन की वैल्यू है three plus A two is equal to four, तो ए टू की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर माइनस थ्री कितने आ जाएगी वन। तो सेकंड टर्म क्या आ जाएगी हमारी वन। और हमें आगे क्या निकालना है, similarly find the third and tenth and nth term. तो थर्ड टर्म निकालनी है अब हमें। देखो थर्ड टर्म कैसे निकालेंगे, A one plus A two plus A three की वैल्यू क्या है थ्री, तो also A one plus A two plus A three की वैल्यू है हमारे पास थ्री, तो ए वन की वैल्यू रखेंगे, ए वन की वैल्यू कितनी थी थ्री प्लस ए टू की वैल्यू क्या है one plus A three is equal to three, तो A three is equal to three plus one four, ये फोर इस साइड आके माइनस हो जाएगा तो थ्री माइनस फोर कितनी आ जाएगी माइनस वन, ये वैल्यू आ जाएगी किसकी ए थ्री की।
A one, A two, A three की वैल्यू आ गई हमारे पास। और क्या क्या निकालना हमें, टेंथ टर्म। तो देखो टेंथ टर्म निकालने के लिए देखो अब हमारे पास क्या क्या है, ए की वैल्यू है, फर्स्ट टर्म जो है हमारे पास कितनी थी, थ्री। डी की वैल्यू निकाल देंगे, डी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, A two minus A one. A two की वैल्यू कितनी थी, ए टू की वैल्यू वन और ए वन की वैल्यू है थ्री, तो ये आ जाएगा वन माइनस थ्री, कितनी वैल्यू आ जाएगी, माइनस टू। कॉमन डिफरेंस आ गया। अब टेंथ टर्म निकाल देते हैं। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. Tenth term निकालनी है, ए टेन हमें निकालना है, तो क्या आ जाएगा, यहाँ से ए की वैल्यू पुट करेंगे थ्री प्लस एन की value ten minus one, D की वैल्यू है माइनस टू, तो three plus ten minus one nine multiply minus two, तो ये आ जाएगा थ्री माइनस नाइन की माइनस टू से माइनस एटीन, थ्री माइनस एटीन कितना आ जाएगा माइनस फिफ्टीन। तो टेंथ टर्म आ गया हमारी माइनस फिफ्टीन। और ऐसे ही हमें एनथ टर्म भी निकालनी है, तो A N, nth term क्या आ जाएगी, A plus N minus one into D. N की जगह तो एन रहेगा, ए और डी की वैल्यू पुट करेंगे, three plus N minus one into D की वैल्यू माइनस टू, तो ये आ जाएगी थ्री माइनस टू की एन से multiply minus two N, minus two की माइनस वन से multiply plus two, three plus two कितना आ जाएगा फाइव माइनस टू एन। तो ये आ जाएगी हमारी एनथ टर्म। सारी वैल्यू निकाल दी हमने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, find the sum of the first forty positive integers divisible by six. First forty positive integers का सम निकालना है जो सिक्स से डिविजिबल है। तो देखो कैसे करेंगे। ट्वेल्थ क्वेश्चन है हमारा, एपी क्या बनेगी, फर्स्ट फोर्टी पॉजिटिव इंटीजर, तो सिक्स से जो डिविजिबल है सिक्स ट्वेल्व एटीन इस तरह से वैल्यू चलेगी अप टू कितनी टर्म तक, फोर्टियथ टर्म तक। तो यहाँ से देखो ए की वैल्यू कितनी है सिक्स, कॉमन डिफरेंस कितना होगा ट्वेल्व माइनस सिक्स कितना आएगा सिक्स, और एन की वैल्यू कितनी है फोर्टी। निकालना क्या है हमें, sum of forty integer, sum of forty terms निकालना है, तो फोर्टी टर्म्स का सम निकालते हैं हम, क्या आ जाएगा एस एन का फॉर्मूला होता है N by two into two A plus N minus one into D. सारी वैल्यू पुट करेंगे, एन की वैल्यू कितनी है फोर्टी, तो S forty is equal to forty by two into two A. A की वैल्यू कितनी है six, two multiply six plus N minus one, N की value forty minus one into D की वैल्यू है हमारे पास सिक्स। इनको सोल्व करेंगे, ये टू से डिवाइड हो जाएगा ट्वेंटी पे, तो ट्वेंटी इंटू सिक्स की टू से multiply twelve plus forty minus one thirty nine multiply six, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो twenty into twelve plus थर्टी नाइन की सिक्स से सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, फाइव सिक्स थ्री जा एट्टीन और फाइव ट्वेंटी थ्री, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी मल्टीप्लाई ट्वेल्व ऐड कर देंगे इसमें, फोर और टू सिक्स, थ्री और वन फोर, और ये आ जाएगा टू फोर्टी सिक्स। अब ट्वेंटी की टू फोर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो सिक्स टू जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट और वन नाइन, टू टू जा फोर, फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी। तो फर्स्ट फोर्टियथ टर्म जो सिक्स से डिविजिबल है उनका सम कितना आ जाएगा, फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी।